नमस्कार, जेसीईआरटी के डीजे स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम वर्ग पाँच के गणित के पाठ समतुल्य भिन्न अर्थात इक्विवेलेंट फ्रैक्शन की चर्चा करेंगे। भिन्न की अवधारणा हमने पिछले दो वीडियो में स्पष्ट कर दिया है। अब इसी क्रम में हमारा अगला जो टॉपिक है वो समतुल्य भिन्न है। एक घटना से या कहें एक छोटी सी कहानी से मैं इसकी शुरुआत कर रहा हूं। राजू के पिताजी ने बाजार से केक खरीद के लाया और राजू से पूछा, राजू से पूछा कि तुम्हें लेना है? तो उसने कहा हाँ जरूर लेना है। तो छोटा लेना है हिस्सा या बड़ा लेना है? राजू ने कहा नहीं, मुझे बड़ा वाला चाहिए हिस्सा। तो मैंने ठीक है, मैं पूछ, एक और प्रश्न का जवाब दो, आ, तुम एक बटा दो हिस्सा लोगे केक का या दो बटा चार लोगे? अब तो राजू सोच में पड़ गया कि इसमें बड़ा कौन है, एक बटा दो और दो बटा चार। आइए आ, उसकी जो ये समस्या थी हम लोग मिलके हल करने की कोशिश करते हैं। ये चित्र हम देखते हैं, इसे हम केक मान लेते हैं। तो इस केक को हमने कितने भागों में बांटा? दो भागों में। और ये रंगा हुआ जो हिस्सा है ये इस चित्र का कितना हुआ? तो दो भागों में बांटा था, तो ये हो गया हमारा दो भागों में बांटा और इसका एक हिस्सा ये हो गया। अब ये दूसरा चित्र देखते हैं। यहां हमने इस चित्र को, इस वृत्त को आ, या इस केक को जो भी कहें, चार भागों में बांटा है और इस चार में दो भागों को रंगा है। मैं इसे मिलान कर रहा हूं उस केक वाली घटना से। तो दो भाग को हमने रंगा है, तो हमने ये हिस्सा कितना किया था यहाँ, भाग चार, और इसमें रंगा कितना है दो, तो ये दो बटा चार हो गया। अब इस वाले चित्र को हमने छह भागों में बांटा है, एक दो तीन चार पाँच छः, छह भागों में बांटा तो यहाँ छह, हर में हो गया छः। और इसमें से हमने कितने भागों को रंगा है, एक दो तीन, तो ये तीन बटा छः। और इस वाले में हम देख रहे हैं हमने इसे आठ भागों में बांटा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो ये हर में हो गया आठ। और रंगा कितने भाग में है, एक दो तीन चार, चार बटा आठ। ये अब हम गौर करेंगे, यहां दो भाग में बांटा तो ये रंगा हुआ भाग एक बटा दो हो गया, यहां रंगा हुआ भाग दो बटा चार हो गया, यहां रंगा हुआ भाग तीन बटा छह हो गया और यहां रंगा हुआ भाग चार बटा आठ हो गया। लेकिन थोड़ा गौर से देखें, वास्तव में ये पूरे का आधा ही है, ये पूरे का आधा ही है, ये भी पूरे का आधा है और ये भी पूरे का आधा है। तो सारे चित्रों में हमने जो रंगा है वो एक जैसा ही रंगा है, अर्थात हमारा ये भिन्न, ये भिन्न, ये भिन्न और ये भिन्न, इन सारे भिन्नों का जो मान है वो बराबर है या तुल्य है। इसे ही हम कहते हैं समतुल्य भिन्न, अर्थात इसका मान बिल्कुल एक है। अर्थात हम इसे कहेंगे समतुल्य भिन्न एक बटा दो, दो बटा चार, तीन बटा छः और चार बटा आठ। ये कैसे भिन्न है? ये समतुल्य भिन्न है, या इसे इंग्लिश में हम कहते हैं इक्विवेलेंट Fraction. तो अब राजू वाली उस कहानी का हल हमें मिल गया। उसके पिता ने उसे क्या कहा था? केक कितना लोगी, एक बटा दो या दो बटा चार? तो उसे क्या जवाब देना चाहिए था? दोनों में से कोई दीजिए, दोनों का तो मान बिल्कुल बराबर है, उतना ही हिस्सा होगा, एक बटा दो जितना होगा उतना ही दो बटा चार भी होगा।
अब हम देखेंगे कि अगर कोई भिन्न हमारे पास है या दिया गया है तो उसके तुल्य यानी उसके समतुल्य भिन्न हम कैसे ज्ञात करेंगे। तो एक उदाहरण की सहायता से इसे हम स्पष्ट करने की कोशिश करेंगे। प्रश्न है, इनके पांच पांच समतुल्य भिन्न ज्ञात कीजिए। पहला है एक बटा तीन, तो इसका जो समतुल्य भिन्न होगा ये कैसे हम ज्ञात करेंगे? समतुल्य भिन्न, इसका जो हमारा तरीका है एक बटा तीन, अब हम इसका अंश और हर, ये जो अंश और हर है तो इसके, इसका जो हम गुना करेंगे आ, एक ही संख्या अंश और हर में लेंगे। जैसे अगर हम पहले दो से करते हैं, दो बटा दो, तो ये हो गया दो इका दो, तीन दूना छह, तो एक बटा तीन का एक समतुल्य हो गया हमारा दो बटा छह। अब एक और निकालते हैं, फिर ऐसे ही करेंगे। अब जो भी आ, हम संख्या लेंगे अंश में वही लेंगे और हर में वही लेंगे। चलिए इस बार तीन बटा तीन लेते हैं, अर्थात एक बटा तीन का अंश में भी गुना हम तीन से करेंगे और हर का भी गुना तीन से करेंगे। तो तीन एका तीन, तीन तिहाई नौ। तो ये दो समतुल्य भिन्न हमने एक बटा तीन का निकाला, एक हुआ दो बटा छह और दूसरा तीन बटा नौ। हमने यहां क्या किया कि अंश और हर में एक ही संख्या से भाग किया, यहां दो से भाग किया, यहां तीन बटा तीन से भाग किया। अब हमें पांच निकालने थे, बाकी जो बच गए और तीन, इसे आप स्वयं निकालें। तो किससे गुना करेंगे आगे? एक बटा तीन को चार बटा चार से, फिर एक बटा तीन को पांच बटा पांच से, या कोई भी संख्या ले सकते हैं। ऐसा कोई निश्चित नहीं है कि हमें पांच चाहिए तो पांच बटे चार ही, पांच बटे पांच ही लेंगे। आप दस बटा दस ले सकते हैं, पंद्रह बटा पंद्रह ले सकते हैं। तो इस तरह से आप समतुल्य भिन्न निकालेंगे। समतुल्य भिन्न की अवधारणा को स्पष्ट करने के लिए हम एक और प्रश्न देखते हैं। यह प्रश्न है, चित्र देखकर खाली बॉक्स में ये चिन्ह या ये चिन्ह भरें, अर्थात छोटे और बड़े का चिन्ह भरना है, अर्थात ये बताना है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। पहला है एक बटा दो और एक बटा चार, इसमें बड़ा कौन है और छोटा कौन है, अर्थात ये एक बटा दो बड़ा है या एक बटा चार बड़ा है। तो हम लोग चित्र देखते हैं, एक बटा दो वाला चित्र कौन है? ये, ये है एक बटा दो और ये है एक बटा चार और ये है एक बटा तीन। तो एक बटा दो और एक बटा चार में बड़ा कौन है? यहां स्पष्ट देख रहे हैं, ये एक बटा दो रंगा हुआ है और ये एक बटा चार। स्पष्ट दिख रहा है कि एक बटा दो बड़ा है, एक बटा चार छोटा है। तो यहां हम ये चिन्ह लगाएंगे, अर्थात इसे हम इस तरह से पढ़ेंगे, एक बटा दो बड़ा है, एक बटा चार छोटा है, या एक बटा दो एक बटा चार से बड़ा है। अब दूसरा देख रहे हैं, एक बटा चार और एक बटा तीन। यहां है हमारा एक बटा चार और ये है एक बटा तीन। तो यहां स्पष्ट हमें नजर आ रहा है कि एक बटा तीन बड़ा है और एक बटा चार छोटा है। तो यहां इस तरह का चिन्ह आ जाएगा, अर्थात एक बटा चार एक बटा तीन से छोटा है। अब ये तीसरा हम देख रहे हैं एक बटा दो और एक बटा तीन। तो यहां देख रहे हैं एक बटा दो और ये एक बटा तीन। आप खुद देखें कि ये बड़ा है या ये बड़ा है। निश्चित रूप से ये एक बटा दो बड़ा है और एक बटा तीन छोटा है। तो इसमें इस तरह का चिन्ह आएगा, एक बटा दो एक बटा तीन से बड़ा है। आज का जो हमारा टॉपिक था समतुल्य भिन्न, मुझे आशा है कि यह आपको स्पष्ट हो गया होगा। और अब आपके पाठ्यपुस्तक में जो अभ्यास के प्रश्न दिए हुए हैं इसे आप बनाएं और जितने ज़्यादा आप अभ्यास करेंगे उतना ही आपका ये अवधारणा और ज़्यादा स्पष्ट होगा। धन्यवाद।